और चलिया आगे बढ़ते हैं जहासिक कानपूर नेशनल हाईवे पर घने कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है कोहरे के चलते वहनों की रफतार पर भी ब्रेक लगा है रात दस बज़े आपको बता दे कि इस बीच भिशन सड़कासा देखने को मिला दो ट्रकों की आपस में भिड़नत हुई नेशनल हाईवे पर कई घंटों तक इस पूरी घटना को लेकर जाम लगा रहा घने कोहरी के आगोश में आपको बता दे कि इस समय शहर है और जिसकी वज़े से बड़े सड़कास से भी देखने को मिल रहे है तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि सरव से घने कोहरे का असर इस समय पूरे उत्तर भारत में बना हुआ है इस बीच नेशनल हाईवे पर जहां घने कोहरे की परत छाई हुई है तो उसे की वज़़े से लगातार हास से भी देखे जा रहे है एक बार फिर से जहां से कानपूर हाईवे पर ये हाथ सा देखने को मिला देख सकते हैं मेरे पीछे जो लगे फॉगिंग है और कोहरे के चलते एक वीचन सड़क हाथसा हुआ है जहां लगातार प्रयास किया जा रहा है किस तरह से इन बहानों को हटाया जाए लगातार इस प्रियास में पुलिस लगी हुई है लेकिन यह आप देख सकते हैं पीछे किस तरह से जो जाम है वो लगा हुआ है और जाम के साथ साथ यदि हम बात करें प्रशाशन की तो प्रशासनिक अमले यहां मौजूद है नैसनल हाइवे की टीम यहां आ चुकी है लेकिन अभी तक जाम नहीं खुला है लगातार कम से कम दो से तीन किलो मीटर तक का जाम जो है वो लगा हुआ है वेविक राजोरिया नेटवर्क टैन छासी